मैं मानिय खिल मंत्री जी को और मानिय प्रधान मंत्री जी को धन्यबाद देता हूँ और इसलिए धन्यबाद देता हूँ कि आज दुनिया में दो ही देश ऐसे हैं जिनके किसी भी टूर्नामेंट में पूरे के पूरे खिलाडी जाते हैं मेडल को देख करके नहीं जाते हैं वो एक भारत और दोसरा अमेरिका इसके लावा कोई तीसरा देश नहीं है जिसके पूरे खिलाडी जाते हों अब जैसे मेरा भासन नहीं करूँगा छोटा छोटा जैसे मेरा पड़ोसी देश पाकिस्तान है पाकिस्तान की बात नहीं करना चाहिए निंदा करने का नहीं है अद्यक जी उसका कुस्ती का बजट है 10 लाख और मेरा 10 करोन मेरे कुस्ती का बजट 11 करोन आज मैं बड़े जिम्मेदारी के साथ कहसाथता हूँ कि दुनिया में कोई भी देश हमारे मुकाबले सुवधा नहीं दे रहा है मैं नाम सहित अगर अनुमत के ओल नाम पढ़ने का करता हूँ के लिए प्रेकरसन यह बद थोड़ा नाम सहित जैसे मिस्टर ताथ सुहिरो जापान का पहलवान है अध्यक जी यह मात कलक बनाए जाते हैं यह गोल्ड मेड़िस्ट है जापान की यह सोदा तीन गोल्ड मेडल है ओलम्पिक का वो मात कलक है ऐसे नाइजेरिया की पहलवान है मतलब और कुछ नहीं मिलता है और मैं भारत सरकार को भारत खेलमंत्राले को देश को भी कि एक तरफ जहां कलक बना करके मातर दस बीस लाग रुपया डालर दे करके खल्याडियों को संतोस करना पड़ता है वहाँ यहां हमारे हाँ एक कासपदक जीत बीजेता भी करोण पती हो जाता है और दूसरा मैं जो मेरा सबसे बड़ा चुकी एक एक वन मिनट इसके बावजूत इसके बावजूत इसके बावजूत सर आज तक आज तक आज तक देश का कोई राष्ट्रिय खेल नहीं है हम लोग सुनते थे कि हां की है लेकिन इसी फोरम पर जबाब दिया गया है इस देश का कोई राष्ट्रिय खेल नहीं है कुस्टी के पक्ष में मैं त्रेता से लेकर के द्वापर से लेकर के मुगलकाल से लेकर के अंग्रेजों के समय से लेकर के और महाराष्ट में शाहूजी महाराष से ले करके मैं आत्तका उधरन दे सकता हूँ और कुस्ती ये एक ऐसा खेल है जो जिसमे कोई खर्च नहीं है कुस्ती कबड़ी कुस्ती कबड़ी खोखो तैराकी ये प्रकिर्ट पदत्थ खेल है इसको किसी नहीं बनाया है ये जितने खेल निकले हैं इसी से निकले हैं तो हमारी बांग है कि भारत का कोई राष्ट्रिय खेल होना चाहिए उसमें कुष्टी नंबर वन पर है और इसके कोई असामत नहीं झाल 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 झा